नमस्कार, आज वास्तुशास्त्र के इस वीडियो में हम मुख्य रूप से एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पति पत्नी के संबंधों के बारे में बात करेंगे कि पति पत्नी के संबंध वास्तुशास्त्र के अनुसार किस प्रकार से मकान का निर्माण करें जिससे संबंध अच्छा रहे और जब पति पत्नी का संबंध अच्छा रहेगा, घर में खुश खुशहाली रहेगी तो निश्चित रूप से आपका व्यापार, व्यवसाय और आपकी तरक्की, उन्नति निश्चित रूप से संभव है। और यदि पति पत्नी के संबंधों में कलह कलेश होगा तो निश्चित रूप से आप उससे प्रभावित रहेंगे। तो इसके लिए मुख्य रूप से आपको क्या करने होंगे, निर्माण के समय क्या ध्यान रखना होगा, तो इसमें मुख्य रूप से ये बातें हैं कि किसी भी स्थिति में भवन निर्माण करते समय साउथ ईस्ट का हिस्से पर कोई भी प्रकार का सेप्टिक टैंक या पानी का टंकी, पानी का जल का स्रोत यह ना रखें, कदापि ना रखें साउथ ईस्ट एरिया में। ये आपको परेशान करेगा। यदि आपके यहाँ ऐसी स्थिति निर्मित हो रही है तो आप देखिए कि साउथ ईस्ट एरिया में आपको दिक्कत है, वहाँ पर आप या तो पानी की टंकी या फिर सेप्टिक टैंक या फिर नल जल आपने वहाँ से जल की निकासी कर रहे हैं या फिर आपने वहाँ पे बोरवेल बना रखा है, तो ये बहुत बड़ा आ, कारण है जो आपके पति पत्नी के संबंधों को अस्थिर करता है। उसी प्रकार से इनका मुख्य कक्ष जब भी आप भवन का निर्माण करें उस दिशा में, साउथ ईस्ट दिशा में किसी भी प्रकार का जो मैंने बताया वो चीज़ें ना बनाएं यदि नए भवन भवन बना रहे हैं तो। और यदि पहले से बना हुआ आपका भवन है तो इन स्थितियों को तुरंत ठीक करने की का प्रयास करें। यदि आप इन स्थितियों को ठीक कर लेते हैं तो निश्चित रूप से संबंधों का एक अच्छा स्थिति आपको देखने को मिलेगा। उसी प्रकार से आपको एक और महत्वपूर्ण बात, जो इनके पति पत्नी का मुख्य शयन कक्ष है वह निश्चित रूप से नैऋत्य कोण में होना चाहिए। नैऋत्य कोण स्थिरता का कोण है और वहाँ आप लोग के जो संबंध हैं वह स्थिर होंगे। इसलिए हमेशा घर के मुखिया का जो कमरा है वह नैऋत्य कोण में बनाया जाता है ताकि वो व्यक्ति उसके साथ स्थिर रूप से रह सके। उसी प्रकार से आप यह ध्यान रखें कि यदि आपने नैऋत्य में कमरा बना लिया है और सब चीज़ ठीक है, आपके साउथ ईस्ट में भी कोई दिक्कत नहीं है, तो आप देखेंगे कि कमरे के अंदर साउथ ईस्ट में आपने कोई भार रखा हुआ है, कोई बड़ा सा टेबल, अलमीरा या कोई बड़ी चीज़ें आप वहाँ पे साउथ ईस्ट कॉर्नर पे आपने रखा हुआ है, जिसके कारण आपके वास्तु में तो कोई दोष नहीं है, लेकिन एक हमने गलती कर दिया छोटी सी कि नैऋत्य में भी हमारा कमरा है और हमने साउथ ईस्ट में हम यदि भार रख दिए वहाँ पर फिर से, तो वो आपका बेडरूम, वो आपका कमरा वास्तु दोष आ जाएगा और आपके संबंधों में खटास आ जाएगी, कलह का वातावरण शुरू हो जाए। इसलिए इस बात को भी ध्यान रखना है कि साउथ ईस्ट का जो कॉर्नर है अपने बेडरूम का, उसको भी स्वच्छ साफ रखें और वहाँ पर किसी भी प्रकार से अत्यधिक भार न रखें। नैऋत्य कोण में भार रखें, अलमीरा वगैरह नैऋत्य कोण में रखें और इस प्रकार से एक पति पत्नी का जो संबंध है वह आपका कहीं ना कहीं घर के अंदर वास्तु दोष में ही छुपा हुआ है। वास्तुशास्त्र के अंदर ही आपको पता चल जाएगा और इसका यदि आप समाधान कर लेते हैं तो आपका संबंध निश्चित रूप से मधुर हो जाएगा। कितने भी आपके झगड़े हो रहे हों वह निश्चित रूप से आ, अच्छा हो जाएगा, आपके संबंध मधुर हो जाएंगे। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।